हेलो माई डीर श्टुडेंट्स आज से हम शुरू कर रहे हैं सोसल साइंस का चैप्टर नमर फोर्थ और चैप्टर का नेम है नैशनल इंटिग्रेशन मतलब की जो नैशनल है वो किस तरह से इंटिग्रेट होता है जो लोग है वो यूनिट किस तरह से होते हैं क्या उसका बेस होता है यह सब हम इसमें पढ़ने वाले हैं तो चैप शुरू करते हैं किसी भी nation के foundation के लिए base के लिए हम national integration को कह सकते हैं बहुत ज़्यादा आवशक होता है बहुत ज़रूरी होता है जो national integration है किसी भी nation के लिए base का काम करता है नेशनल इंटिग्रेशन को और बहतर तरीके से समझने के लिए हमें इसकी डेफिनेशन को समझना पड़ेगा सबसे पहले हमें जानना होगा कि आखर नेशन किसे क्या कहेंगे क्या किसी एक पर्टिकुलर स्टेट को हम नेशन कहेंगे या फिर हम किसी व्यक्ति को nation कहेंगे देखिए जो nation होता है वो किसी particular बड़े शित्र में रहने वाले लोगों की collective feelings होती है मान के चलिए कि बहुत सारे लोग हैं उन लोगों की political, cultural और geographical जो feeling है उसका representation एक nation होता है तो इसलिए हम कह सकते हैं कि किसी भी nation के existence के लिए national integration बहुत जरूरी है national integration में वहाँ पर रहने वाले सभी जाती, सभी creed और सभी geographical में रहने वाले लोगों के बीच one-ness होना चाहिए किसी भी आदमी के साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए इसे हम कह सकते है national integration किसी भी देश के लिए वहाँ के लोगों की feeling का integration ही सही national integration होता है किसी भी देश में रहने वाले लोगों के मन में एक दूसरी के प्रती unity की feeling का होना किसी भी देश के लिए बहुत जरूरी है और यही उस देश के national integration का foundation होता है उस देश का आधार ही national integration होना चाहिए तरसल किसी भी देश में जो national integration है वो लोगों के thoughts, feeling और उनके विहेव से दिखता है कि यहाँ पर कितना national integration है इसी लिए हर एक citizen का ये दायत्व होना चाहिए उसकी ये सबसे पहरे duty होना चाहिए कि उन लोगों को oppose करें उन लोगों के खिलाब वो آवाज उठाए जो उसके देश की शांती को भंग करते है national integration के सामने आने वाले जितने भी जो तत्व हैं उनको रोके और उनको खत्म करें उनके खिलाफ आवाज उठाए तबी हमारे देश में जो national integration है वो ज़ादा strengthen होगा इंडिया की बेहाब से देखें तो जो हमारा ancient इंडिया है वहाँ पर हमें ऐसा देखने में नहीं मिलता कि इंडिया में national integration की कमी रही हो जब हम देखते हैं हमारे ancient इंडिया में तो बहुत सारे ऐसे community के लोग हैं जो time to time इंडिया में आते रहे और इंडिया के साथ उस इंडिया की culture में वो मर्ज हुए उनकी जो संस्कृती थी उनका जो culture था उन्होंने इंडिया में रहने बाले लोगों के साथ intermingle किया और उसके बाद इंडिया से भी बहुत कुछ इसने सीखा तो इस तरह से जो इंडिया का national integration है वो बढ़ता चला गया और साथ ही जो हमारा historical background है वो और भी जादा strong होता गया जब अलग अलग शेत्र के लोग इंडिया में आते हैं और इंडिया के साथ उनकी language उनका reason उनकी community को वो intermingle करते हैं और उसके बाद जब वो इंडिया का part बन जाते हैं तो ये सारी चीज़े हमारे Indian culture को और भी जादा strong करते हैं जिससे पदा चलता है कि जो हमारा Indian culture है वो इतना जादा rich क्यों है National integration को और भी जादा strong करने के लिए जो हमारे cultural programs रहे कुछ steps हमारे ऐसे रहे जिन से जो हमारा national integration है और भी जादा बड़ा Example के तोर पे हम देख सकते हैं कि हमारे ancient time से जो हमारे बुजर्ग हैं हमारे Indians time to time pilgrimage करते हैं बद्रीनाथ, जगनाथ, पुरी, रामेश्वरम, द्वारका इनकी जब हम location देखते हैं तो ये इंडिया में एक कोने से दूसरे कोने पर है और जब कोई आदमी एक जगह से दूसरे जगह जाता है तो उसको अलग-अलग culture मिलता है साथी साथ इससे वो लोगों के साथ और भी ज़्यादा घुल मिल जाता है तो ये process आज से नहीं है बलकि ancient time से चली आ रही है तो इससे हमें पता चलता है कि जो हमारा national integration है वो इतना strong क्यों है और विशेश तोर पर हमारे इंडिया के लिए national integration क्यों जरूरी है कुछ हमारे programs हमारे इंडियन culture के जो functions हैं उनसे हमें पता चलता है कि उनका भी national integration में बहुत जादा एहम role है लाइक हर three years में हम देखते हैं कि different different areas में महा कुम मेले का आयोजन होता है और काफी दिनों तक कि ये मेला चलता है तो जिसमें पूरे देश के लोग उस particular area में आते हैं और देशन करते हैं तो ये सारे चीज़े हैं ये सारे programs भी कहीं न कहीं national integration के point of view से बहुत ज़रूरी है national integration के type की बात करते हैं तो हमारे पास two type के national integration है एक वो है जो पूरा का पूरा base करता है unity पे common language mode of living है हमारा rights, rituals, reason in common mode of worship जो हमारा पूजा करने का तरीका है यहाँ पर बात हो रही है किसी एक particular धर्म की किसी एक particular religion की और जो दूसरे type का national integration है वो है unity in diversity the language mode of living rights and rituals, reason जो की दूसरे धर्म के शाथ हम जब रहते हैं और उनके साथ हम unity में रहते हैं तो यह एक दूसरे प्रकार का national integration है अलग अलग धर्मों के होने के बाबजूत जब हम national level पर national issues की बात करते हैं देश की integrity, sovereignty, emotions की बात करते हैं तो हम सभी की जो feelings है वो एक है जब हम one nation की बात करते हैं तो कहीं न कहीं जो हमारा national integration है उससे बढ़ता है और हमें पता चलता है कि इंडिया में national integration कितना जरूरी है और कितना strong है इंडिया में अपने देश की integrity के लिए, unity के लिए जो हमारे national leaders हैं उन्होंने काफी सारे efforts लगाए बहुत ज़ादा उन्होंने methods लगाए जिससे की जो हमारी unity in diversity है ये feeling कभी खत्म ना हो कुछ examples हैं जिनके बारे में हम समझेंगे और इन methods से जो हमारा national integration है वो और भी ज़्यादा strong होता है कुछ principles हैं जिनसे national integration है वो और भी ज़्यादा strong होता है like democracy, fundamental rights, directive principles of the state and policy, uniform judiciary, secularism, national embols and national festivals है इससे जो हमारा integration है और ज़्यादा strong होता है